आज की जो रेमेडी है वो इतनी ज़्यादा पावरफुल है कि कि आप इसे एक बार इस्तेमाल करोगे तो आपको पहली बार के इस्तेमाल से ही फ़र्क महसूस होने लगेगा। कैसा भी दर्द हो, चाहे घुटने का दर्द हो, कंधे का दर्द हो, कमर का दर्द हो या फिर जोड़ों का दर्द हो, सब के सब दर्द गायब हो जाएंगे। आप मार्केट से ऑयलमेंट और दवाइयाँ लाकर लगा रहे हो और उनसे भी अगर आपको बिल्कुल भी आराम नहीं मिल रहा तो, तो आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ एक ऐसा नुस्खा जो कि पूरी तरीके से आयुर्वेदिक है और तो और घर की नेचुरल चीज़ों से ही बना हुआ है और साथ के साथ ये बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव है। ये बहुत ही ज़्यादा पुराना नुस्खा है, मेरी खुद की मम्मी भी इसका इस्तेमाल करती हैं। तो आज की रेमेडी को बनाने के लिए आपको सबसे पहले चाहिए एक प्याज। प्याज के छिलके को आप उतार लीजिए। आपको किन किन चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी वो मैं आपको बता रही हूँ। प्याज के छिलके को उतारने के बाद आप इसको बारीक बारीक काट लीजिए और इसको लगाने का एक खास तरीका होता है जो मैं आपके साथ आगे शेयर करूंगी, तो उस पार्ट को आप थोड़ा सा ध्यान से देखिएगा जिससे आपको तुरंत ही पहली बार के इस्तेमाल से ही आराम मिल जाए। प्याज के बाद हम लेंगे लहसुन और इसके छिलके को भी हम उतार लेंगे। तीन से चार कलियां लेंगे हम लहसुन की और इनको भी हम छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लेंगे। प्याज और लहसुन हमारे शरीर का चाहे कोई भी दर्द हो, चाहे घुटने का दर्द हो, कंधे का दर्द हो, एड़ी का दर्द हो, इनमें प्याज और लहसुन जो है रामबाण है। मैं जो आपको चीजें बता रही हूँ उनमें से किसी भी चीज को आप स्किप मत करिएगा। अगली चीज हमें लेनी है तीन से चार लौंग और छह से सात काली मिर्च के दाने और एक चम्मच के करीब हल्दी। ये सारी की सारी चीजें गर्म है तसीर में और हमारी हड्डियों में जितना भी दर्द होगा ये सारी की सारी चीजें इतनी गर्म है कि उस दर्द को खींच के बाहर निकाल देंगी। अब आपको लेना है एक चम्मच के करीब मेथी दाना। वही मेथी दाना जो हम सब्जी में इस्तेमाल करते हैं वही मेथी दाना लेना है आपको। अब अगली चीज लेंगे हम एक छोटा चम्मच के करीब अजवाइन का। जैसा कि आप सब जानते हैं अजवाइन की तसीर कितनी ज्यादा गर्म होती है। कैसा भी दर्द हो और चाहे कितना भी पुराना दर्द हो, ये सारी की सारी चीजें जड़ से खत्म कर देंगी दर्द को। आइए जानते हैं इसको कैसे बनाना है। इसको बनाने के लिए हम लेंगे सरसों का तेल। आपको सिर्फ सरसों का तेल ही लेना है, किसी और तेल का इस्तेमाल नहीं करना, जैसे कि नारियल, घी या ऑलिव ऑयल। सिर्फ सरसों का तेल ही लेना है। अब हम गैस को ऑन कर लेते हैं और अब सरसों के तेल को गर्म कर लेना है। जैसे ही तेल गर्म हो जाए तो सबसे पहले हम डालेंगे अजवाइन को। गैस को बिल्कुल लो फ्लेम पे रखना है, हमें इसको जलाना नहीं है बल्कि पकाना है। इन सभी चीज़ों को धीमी आंच पर हल्के हल्के से पकाना है ताकि ये सारा असर अपना तेल के अंदर छोड़ दे। जैसे ही ये पक जाएगा अब इसके अंदर हम डालेंगे मेथी के बीज।
आपको जैसे ही मैं क्रम बता रही हूँ वैसे ही आपको इन चीज़ों को डालना है। ये नहीं कि जैसे कि पहले आपने लहसुन डाल दिया फिर आपने मेथी के बीज डाल दिए, ऐसा बिल्कुल मत करिएगा। फिर हम इसमें मिलाएंगे लहसुन और लहसुन को भी हम पकने देंगे। लहसुन हमारा पक चुका है। अब इसमें हम मिलाएंगे काली मिर्च के दानों को। अब हमें मिलाना है लौंग को। अब हम इसमें जो हमने प्याज को कट किया था अब हम उसको भी इसमें मिला देते हैं। प्याज को पूरे तरीके से पकने दीजिएगा। फिर आखिरी में आप डालिएगा हल्दी और इसको धीमी आंच पर हम पकाएंगे, थोड़ी देर और पकाएंगे ताकि प्याज अपना सारा असर इस तेल में छोड़ दे। अब हमारा तेल जो है वो अच्छे तरीके से पक गया है, तो इसलिए अब गैस को कर देते हैं बंद और तेल को गुनगुना होने के लिए छोड़ देते हैं। मतलब कि जब तक ये कोसा कोसा सा हो जाए, बिल्कुल ठंडा नहीं करना तेल को। अब ये ठंडा हो गया है, अब हम इसको छान लेते हैं। पूरे तरीके से इसको ठंडा नहीं करना, इसको गुनगुना ही इस्तेमाल कीजिएगा। बढ़िया से दबा दबा कर सारा तेल को निकाल लेना है। अब आइए जानते हैं किस तरीके से हमें इस तेल को इस्तेमाल करना है। तो आपको इस तेल को रात में लगाना है सोने से पहले। यहाँ पर आपको लेना है थोड़ा सा आटा, गेहूं का जो आटा होता है वही। यहाँ पर मैं ले रही हूँ थोड़ा सा आटा, जित थोड़ा सा ही लेंगे जितना कि एक छोटा सा पेड़ा बन जाए। आटे के पेड़े को हम ऐसे ही लंबा लंबा सा कर लेंगे। इसके बाद आपको इसको घुटने के चारों ओर लगा लीजिए और घुटने के आसपास बिल्कुल ऐसे ही घेरा सा बना लेना है। अब घुटनों से चाहे कटकट की आवाज़ आती हो या बैठकर उठना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल हो जाता हो या आप चल फिर ना पा रहे हो, आपको एक बारी में ही इसका असर दिख जाएगा। आपको घुटने के पास ऐसे ही आटे का घेरा लगा लेना है। इसके बाद जो तेल है उसको हम घुटने के ऊपर ऐसे ही डालेंगे। तेल आप जितना गर्म बर्दाश्त कर सकते हैं उतना ही गर्म लेना है। अगर आप तेल को ठंडा करना चाहते हैं तो हल्का सा सिर्फ गुनगुना रख सकते हैं। फिर आपको उंगली की सहायता से घुटने के ऊपर ऐसे ही मसाज करनी है। एक तो हमने तेल जो है वो गुनगुना इस्तेमाल किया है और तेल को बनाने के लिए जो जो चीज़ों को हमने इस्तेमाल किया है वो सब गर्म है आयुर्वेद के हिसाब से। ज़्यादा ज़ोर ज़ोर से मसाज नहीं करनी, बिल्कुल ही आराम आराम से मसाज करनी है उंगली की सहायता से। ये जो आपको एक्स्ट्रा तेल दिख रहा है इसको आपको फेंकने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपका घुटना मुड़ जाता है चलते चलते या फिर कटकट की आवाज़ आने लगती है, सारा का सारा दर्द इस तेल के इस्तेमाल से ख़त्म हो जाएगा। ये देखिए, जो एक्स्ट्रा तेल था उसको मैंने चम्मच की मदद से निकाल लिया है। और जोन सी भी कटोरी या फिर बॉटल के अंदर आपने तेल को स्टोर करके रखा है उसमें इस तेल को भी मिला दीजिए। अब ये जो हमने आटे का घेरा बनाया था उसको भी निकाल दीजिए। अब इस आटे को आप कटोरी के अंदर डाल के रख सकते हैं और एक से दो बारी ये आटा जो है फिर दोबारा से इस्तेमाल हो जाएगा। इसको ढककर आप रख सकते हैं।
अब घुटने पर जो तेल लगा हुआ है उसको अच्छे ढंग से मसाज कीजिए, इस तरह से बढ़िया से कीजिए मसाज। घुटने पर जो तेल लगा है उसको अच्छे ढंग से मसाज कर लीजिए, इस तरह से बढ़िया से मसाज कर लीजिए ताकि अंदर तक चला जाए ये तेल हमारे मांसपेशियों तक। एक चीज़ का आपको खास ध्यान रखना है, ऐसा मत कीजिएगा, इस पर तेल लगाने के बाद ठंडा पानी मत डालिएगा, क्योंकि एक तो तेल गुनगुना था और हमने जो भी चीज़ों का इस्तेमाल किया है इस तेल को बनाने के लिए उनकी तासीर भी बहुत ही ज़्यादा गर्म होती है। तो इसी वजह से मैंने आपको बोला था आप इस तेल का रात में इस्तेमाल कीजिएगा। फिर इसके बाद आप कोई भी कपड़ा ले लीजिए, जैसे कि स्वेटर, तौलिया, पुरानी चादर, कोई पुरानी फटी हुई चुन्नी हो, कुछ भी आप ले लीजिए। अब अच्छे से इस कपड़े से अपने घुटने को कवर कर लीजिए। पूरे घुटने को ढक देना है आपने कपड़े से। आप रात को लगाएंगे तो आपको सुबह ही बहुत ही अच्छा रिजल्ट दिखेगा। सुबह उठकर आप कपड़े को हटा दीजिए और फिर शाम को इसी सेम कपड़े का आप इस्तेमाल कर सकते हैं। ये एक बारी के इस्तेमाल से एक ही रात में आपके सारे दर्द को निचोड़ देगा। उम्मीद करती हूँ आपको ये जानकारी पसंद आई होगी। अगर आपको ये जानकारी पसंद आई है तो प्लीज़ आप मेरी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें एंड साथ के साथ सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you so much.